विल्कम बैक तो यह चैनल स्टूडेंट तो आज हम लोग करने वाले हैं क्लास नाइथ का जैक बोड का आपका मॉडल पेपर ठीक है यह मॉडल पेपर कुशन से टू है तो आज हम लोग इसी को करेंगे तो देख लेते हैं फरस्ट उसी तरह से हैं जैसे हम लोगों ने पहले मॉडल पेपर का प्रैक्टिस किया सिम उसी तरह से यह भी एक मॉडल पेपर है जिसको जैक द्वारा ही पब्लिश किया गया था यह बहुत पहले से पब्लिश था तो कुछ-कुछ स्कूल में मैंने देखा कि इससे भी टेस्ट लिया जा रहा है तो मैं आप लोग को उतना ज्यादा बढ़िया रहेगा आप लोग के लिए एक्जाम और अच्छा जाएगा चलिए स्टार्ट करते हैं देखिए फर्स्ट में आपका दिया हुआ एक पैसेज दिया हुआ है पैसेज को रीड करते हैं कि फ्लॉरेंस नाइट एंगल वस बॉन्ड ओन 15 मई 1820 ठीक इटली में फ्लाइस जहां पर जन्मी इस लिए इनका नाम पैरेंस ने फ्लॉरेंस रखा ठीक है। only ambitions ambition was to become a nurse and serve the sick and poor people इसका सिफ इनका सिफ एक ही ambition है ambition का मतलब क्या लक्षे है aim है कि नर्स बने और गरीब लोगों की मदद करे whenever she saw any sick and miserable person she became panic जब भी वो किसी miserable person को मतलब घायल आदमी को या sick बिमार आदमी को देखती है तो पूरा panic हो जाती है खड़बढ़ाने लगती है घबराने लगती है she spent many year in visiting on hospital after the other बहुत सारा समय वो hospital में spend की है she took the training and become a nurse और training करके वो nurse बनी day and night she visited every bed in the hospital तो दिन रात दिन रात करके वो क्या लिए hospital जाती है patient को देखती है to see that no patient was neglected and left uncured कोई भी ऐसा patient नहीं होता है जिसको neglect कर देती है मतलब ध्यान नहीं देती है और uncured uncured मतलब बिना ठीक किये ठीक है छोड़ नहीं देती है ठीक हो जाते तब ही उसको छोड़ती है तो she herself gave them medicines खुद वो medicine भी देती है she took care of their food उनके खाने पीने का भी ध्यान रखती है she was also known as lady with the lamp तो उनको एक नाम से भी जाना जाता है lady with the lamp she was very kind, hurted and merciful ठीक है तो वह बहुत है kind है kind hurted मतलब दयालू स्वभाब है दयालू दिल की है और merciful है तो चलिए अब देखते हैं उससे question answer देखे बहुत easy रहेगा first है आपका florist night angle was born in तो कब जन्म हुआ तो देखिए यह option दिया हुआ है तो यहां देखेगा एक mistake है इस पर आप ध्यान नहीं दीजेगा first second यहां पर थर्ड होना चाहिए था ठीक है तो 18-20 इसका answer हो जाएगा third option उसके बाद second question है her only ambition was to become उनका ambition क्या था तो उनका ambition देखिए यहां पर बता रहा नर्स तो second number option choose कर लिजेगा नर्स हो जाएगा फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग third number question में तो whenever shall a sick person see become जब भी वो sick person को बिमार आदमी देखती तो क्या करने लगती है फूर्थ option है panic वो पूरा the lamp ठीक है तो the lady with the lamp यह third number option choose कर लिजिए उसके फिप्थ नमबर है find the word which means ambition अभी जैसा मैंने बता है ambition का मतलब होता है आपका कुछ target करना aim करना ठीक है लक्ष तो यहां फूर्ष नमबर में aim दिया हुआ तो aim choose कर लिजिएगा ठीक है उसके आगे बढ़ते हम लोग आगे में फिर से एक पैसेज है water is one of the most important natural resource ठीक है water है जो की सबसे important बहुत जरूरी natural resource है प्राकृतिक संसादन है with the rising population there has been an increasing pressure on the earth resources जैसे जैसे population जो है जनसंख्या बढ़ते जा रहा है वैसे वैसे अर्थ पर प्रेशर भी बढ़ते जा रहा है scarcity scarcity of water has been filtered throughout the country scarcity मतलब हो सकते कि पानी का कमी जो हो रहा है पूरा देश में हो रहा है पूरे ऐसे तो धर्ती पे हो रहा है efforts have been made to collect water by building dames तो हम मतलब यहां पर बता है जाए effort लगाई है पानी को बचाने के लिए dame बनाया जा रहा है wills have also been dug to create groundwater तो will will क्या होता है यह will का मतलब कुवां कुवां डग किया जा रहा है कि groundwater को बचा सके but this is not enough लेकिन इतना करना काफी नहीं है पानी बचाने के लिए wise conservation of water is needed ठीक है मतलब wise क्या बुद्धी बुद्धी मानी से हम लोगो conservation करना है मतलब बचाना है पानी को one of the most popular weight of conservation is rain water harvesting ठीक है rain water harvesting सबसे अच्छा method है it means collecting rain water on the roof of building तो इसका मतलब जाता rain water harvesting का मतलब कि छत पर rain water बरसात का पानी को जमा करें and storing it ground for the later use फिर उसको वहां से किसी भी source से माध्यम से चाहे तो pipe up के माध्यम से जमीन में ले जाए underground और वहां इस टंकी भी लगा दें वहां इस टोर करके रखें जिससे आप उसको future में यूज़ कर सके फिर this method can rises the level of the ground water and also increased water supply इससे क्या होगा ऐसा करने से अगर हर आदमी ये काम करेगा तो बरसात का पानी बरबाद ना हो करके सीदा underground जाएगा जमीन के अंदर जाएगा अभी हम लोग बोरिंग करते कुँआख होते हैं पानी निकालने के लिए तो वहां तक पहुंच जाएगा पानी और अंडर्गांड वाटर लेबल जो हैं मेंटेन रहेगा फिर वाटर फ्रम कीचेंस बाथ्रूम इस कालेक्टेड एंड क्लीन इट कैन देन बी यूज़ फूर परपस अदर दैं ड्रिंकिंग पीना छोड़ करके और भी कोई दूसरा परपस में यूज़ कर सकते हैं फिर देखें इससे रिलेटड कोश्चन अंसर है देखें बचल हां सिक्स नंबर में क्या दिया हुआ है कि वाट इस वन अफ तो मौस्ट इंपॉर्टन नेच्रोल रिसोर्स सबसे इंपॉर्टन नेच्रोल रिसोर्स क्या है तो अभी हम लोग पल रहे है वाटर के बारे में तो वाटर चूज करेंगे देन वाट इस वन अफ दो मौस्ट पापुलर वे अफ कन्ट वाटर कंजर्बेशन वाटर कंजर्बेशन का सबसे पॉपलर मैथेट क्या है तो फस्ट ही में देखें रेन वाटर हर्वेस्टिंग प्लांटेशं ठीक है तो ग्राउंड बाटर लेबल जो है पानी का वो बढ़ेगा फिर नाइंथ नमर कोश्चन वह वेस्ट वाटर कैन नॉट पी यूज फूर वेस्ट वाटर किसी चीज के लिए यूज नहीं किया जा सकता है तो देखिए वेस्ट वाटर जो है आपका ड्रिंकिंग के लिए यूज नहीं किया जा सकता है जो पानी गंदा निकलता उसको पी नहीं सकते है ठीक है बाकी तो वाशिंग किसी चीज़ को दोने में clean करने में gardening में कर ही सकते हैं तो इसका four number option हो जाएगा उसके बाद which word in the passage means gather gather means क्या होता है passage में जो दिया हुए gather उसका मिन्स होता है collect ठीक है जमा करना अब आते हम लोग आगे देखे जो अब तक चैनल को subscribe नहीं कि वो please चैनल को subscribe कर ले और वीडियो को अच्छा लग देखें आपका एक क्या बोलते हैं लेटर दिया हुआ है लेटर को complete करना है तो क्या होगा देखें माई डैस फादर ठीक है तो यहां पर भर सकते हैं dear my dear father अच्छा best रहेगा कि हम लोग option देख लेंगा अभी एक बर रिट कर लेते हैं my डैस फादर I am well here and hope you to be the same I dash you in the last letter to send me 1000 rupees I am in great dash a period of 15 days have gone by the by and I have not yet dash the amount I have to dash my school fee tuition fee and so on I have also to buy some books kindly sent me the money by money order as soon as possible with best regards your affectionate son ठीक है तो यह है आपका लेटर मतलब क्या है लेटर में कि वो पैसा मांग रहा है कुछ बूकुक लेने के लिए tuition fee देने के लिए तो देखें फिर्स्ट नमबर जो 11 नमबर में है उसका answer हो जाएगा आपका यह dear my dear father फिर 12 नमबर में देखें I dash you in the last year ठीक है तो I wrote लेटर लिखे थे आपको last year फिर I am in great dash great अगे देखें क्या है 13 के लिए आपका हो जाएगा I am in great difficulty तभी तो पैसा मांग रहा है बहुत बड़ा समस्या में इसलिए तो उसको पैसा चाहिए तो 13 का 3 नमबर चूज कर लिजेगा फिर उसके बाद 14 I have not yet dash the amount 14 का option हम लोग देखते है 14 का option आपका दिया हुआ है reached received received अच्छा दे कि यहां कितना चोटा सा twist है received received spelling का सिफ changing है उसको पकड़ना है आपको यह received का 15 का फूर हो गया आगे देखे 16 क्या है grammar से related है वही टेंज से related question है कि आई शौट डैस elephant अच्छा यह टेंज करने यह तो बहुत basic article का दिया हुआ है देखिए यहां पर इभोवेल है जो भोवेल है तो आपको पता होगा कि जहां भोवेल होगा आई आई ओ यू आपको भोवेल तो यादी होगा आई ओ यू यह आपका भोवेल है यह भोवेल अगर फर्स्ट में कहीं भी आएगा तो एन का यूज करना है बाकी जगा तो एं ही रहता है तो देखिए यहां पर क्या कीज़ेगा आप एन यूज कीज़ेगा एन elephant ठीक है 16 इसके बाद 17 प्लीज गिम मी डैश बुक तो यूर चूज हो जाएगा प्लीज गिम मी यूर बुक 17 का फर्स्ट नमबर फिर 18 तब प्रेजेंट परफेक्ट फॉर्म तो देखिए आप तो ऑप्शन देहीं दिया है डायरेक्ली कि प्रेजेंट परफेक्ट फॉर्म है और य यह प्लस हैव यह रहाज प्लस भर्ब का 3rd फॉर्म वह पका 3rd फॉर्म देन अब्जेक्ट ठीक है तो अब देखिए आपे हैब लगा हुआ है और कथि भीतरी है तो बस सिम्पल है यही एंसर हो जाएगा आपका तो तो नमबरस चूज कर लिजएगा आई हब कॉंप्लीट in my work, उसके बाद, 19 you dash follow the discipline you dash, अब यहाँ पर देखिया यह models का question है has choose कीजेगा, have choose कीजेगा, should or had, इसमें से कौन सा सही होगा, यहाँ पर आपको should choose करना है, you should follow the discipline तुम्हें discipline को follow करना चाहिए, okay, then आते हैं हम लोग 20 number question पर 20 number है, dash I have a glass of water, तो इसमें choose करना है, तो will, would, should then can, then can पर हम लोग देखते हैं कि can सही होगा, can I ठीक है, can I अब यहाँ पर लिख सकते है, can I one minute, so can I have a glass of water, ठीक है, तो can choose कर लिजेगा, for number अब आते 21 में, the boy where dash in the class, ठीक है, the boy where dash in the class, एक चीज़ और धान देजेगा where है, that means, यह past, past continuous tense का form हो गया, उसका क्या होता है, structure तो subject होता है, was where होता है, subject होगा, was where होगा, plus verb का fourth form होता है, यह फिर ing वला form होता है, तो बस इतना छोटा सा चीज़ है, easily बन जाएगा, और एक चीज़, और अगर आप लोग को tense पढ़ना है, तो आप मुझे comment जरूर करें, कमसे कम 20 comment अगर हो जाएगा, तो हम tense को जरूर पढ़ा देंगे, ठीक है, तो देखे, यहाँ पर shouting जो है, two number, shouting is cancer हो जाए, the boy we are shouting, उसके पर 22 number में देखे, I dash to Delhi next month, ठीक है, I dash to Delhi, अब यहाँ पर बताएगे, क्या होगा, तो four number देखे, I am going to Delhi next month, ठीक है, अदर 22 का four number, अब 23 number में आते हैं, C dash newspaper every morning, तो C है, third person, singular number, ठीक है, तो यहाँ पर आप reads choose कीजिएगा, बस, और plus में यह daily है, बता रहा है यह daily काम हो रहा है, तो यहाँ पर reads हो जाएगा, C reads, तो two number choose कीजिएगा, फिर आते हैं, 24 number question में, the passive voice the passive voice of he plays cricket, तो देखे, इसमें object, सबसे पहले ध्यान में रखने के object आपको डोड़ना है, cricket object है, तो cricket जहाँ first है, वो answer हो सकता है, तो cricket, उसके बाद, यह देखे, आपका simple present tense में है, he play cricket अब इसको जब change करते हैं, तो खो जाएगा second number option, cricket is played by him, ठीक है, उसके बाद आते है, 25 number question यह फिर से, models का question है, you does to speak the truth, अब यहाँ तो आप सोचिएगा कि must कर देते, you must to speak the truth, पट, यहाँ to है already, इसलिए out to होगा, ठीक है, तो third number choose किजिएगा, you out to speak the truth, ओके, देन आते हैं, 26 number question में, कि गीता, dash गीता is a holly book, तो एक चीज़ याद रखना है, किसी भी तरह का religious book के आगे, हमेशा article के रूप में the का use होता है, ठीक है, तो दर लगा लीजेगा, उसके बाद, 27 number है, who found the real book, यहाँ से आपका literature स्टार्ट हो रहा है, 26 number तक तो हो गया, जो भी grammar और यह शाप पोर्शन था, 27 से literature स्टार्ट हो रहा है, बुक का है, टेक्स्ट बुक से question है, तो देखे, टेक्स्ट बुक का मैं पूरा वीडियो जो है, जो भी आपका first time में एक्जाम में आने वाला है, English का, उससे related सारा वीडियो बना चुका हूँ, उसका एक playlist होगा, playlist में जाए, चैनल सब्सक्राइब करें, playlist में जाए, और playlist पे जाकर करे चेक कर सकते हैं, ठीक है, तो देखे, who found a real book, real book कौन पाता है, तो Tommy पाता है, तो two number choose कीजिएगा, फिर 28 का है, बिस्मिल्ला खान was deeply attached to, बिस्मिल्ला खान किस्टे अटेस्ट है, तो दगंगा रिवर से, ठीक है, उसके बाद, कीजिया जो थी, वो अपने ड्रिम में क्या देखती है, तो एक बुचर को देखती है, ठीक है, वो एक बुचर को देखती है, कि चाकू लेके उसके तरफ आते रहता है, उसके बाद आते 30 number, what does Santos mean, Santos हिंदी वर्ड है, जो हमनों बोलते हैं, संतोस, तो संतोस का मतलब होता है, Satisfaction, ठीक है, तो fourth number, इसका answer, चूज़ कर लिजएगा, अब आते 31 में, Albert Einstein वाज़ है, तो यह तो बहुत easy है, Albert Einstein कौन है, तो scientist है, मतलब scientist थे, उसके बाद 32 number question, who banned the playing of musical instrument, called Pungi, Pungi को कौन बैन किया, तो Emperor Orange यह, 32 का first number चूज़ कर लिजएगा, 33 में देखिए, We can make friend with the wind God, if we are, देखिए, वो wind poem का में ही लिखा हुआ था, सुबर्मन्यम भारती का, कि wind God, किसे friendship कैसे कर सकते हैं, तो third number, strong one, अगर हम strong होंगे, तो wind God से friendship कर सकते हैं, तो third number चूज़ किज़ेगा, उसके बाद आते है, 34 number, who's comes in the poet's memory, when its range, जब बरसात होता है, तो poet को किस की याद आती है, तो किस की mother की याद आती है, तो one number चूज़ कर लिज़ेगा, the rain of the roof का chapter है, उसके बाद आखे आते है, 34 के बाद, 35 देखे, बहुत easy question है, road not taken, कौन लिखा है, तो Robert Frost लिखे है, उसके बाद, how was the little boy feeling, while going into the fair, जब वो मेला में जा रहा था, छोटा लड़का, तो वो कैसा feel कर रहा था, तो देखे, fourth number, choose कर लिज़ेगा, full of life and laughter, उसके बाद, the happy prince है, too bright dash for his eyes, तो इसका answer, आप two choose को लिज़ेगा, spheres, उसके बाद, 38 में है, John C was suffering from, किसे सफर कर रही थी, John C, तो pneumonia, ठीक है, उसके बाद, who or what was Toto, तो Toto कौन था, तो Toto क्या कौन था, monkey था, एक मंदर था, और Irisma, Irisma is a small town situated in, कहां situated है रिस्मा, तो वो coastal Orisa, Orisa के तट पे हैं, ठीक है, तो अभी एक model set का, इसी तरह से, extra से practice करवा दिये हैं, बस स्वाप लूब देख लीजिएगा, note करके रखेगा, copy में, और especially, जो model set, set one, set two, जो पहले करवाए हैं, वो आपका बहुत important है, अगर जो वीडियो को नहीं देखे, वो please देख लेंगे, मैं description box में, पुरा playlist का link डाल दूँगा, अब वहाँ से भी देख सकते हैं, तो description box को ज़रूँ चीक कीजिएगा, ठीक है, last तक वीडियो को देखने के लिए thanks, और फिर मिलते हम लोग निक्स वीडियो में, तब तक के लिए, बाइन, टेक केर,